पूरा एपिसोड देखने के लिए सोनी लिव ऐप डाउनलोड करें।
प्रेम, अगर हम हमारी बेटी के लिए कुछ नहीं कर सकते तो कोई तो होगा जो yuvika की जिंदगी में एक उम्मीद की किरण बनकर आएगा। कहते हैं डूबते को भी तिनके के सहारे का हक होता है। yuvika तो हमारा उगता तारा है प्रेम।
सिया, अपना मुंह खोलने से पहले कभी कभी सोच लिया करो कि क्या बोलने वाली हो। आज ईशा के सामने ऑलमोस्ट मेरा बांडा फोड़ दिया था। वो महाजन है, भूलना मत। पता है ना महाजन हमारे दुश्मन है। मैं ईशा से अपने बारे में कम से कम बताता हूँ, उसे पता चल जाता कि मैं तलवार हूँ। फिर
Are you sure भैया? इस डर की वजह से आप मुझ पे चिढ़ रहे हो? Great, wow.
और नहीं तो क्या।
भैया देखो, मुझे बिजनेस एंड ऑल के बारे में तो नहीं पता, बट एक चीज मुझे पता चली है कि ईशा ना अब आपसे प्यार करने लगी है। बेस्ट रहेगा आप भी यश भैया को बता दो कि अब आप भी ना उसके प्यार में पड़ चुके हो।
बकवास मत करो सिया, मुझे उसे प्यार व्यार नहीं है और ना ही होने वाला है।
बकवास मैं कर रही हूँ, आपके चेहरे पे ना साफ साफ दिखाई दे रहा है कि आप खुद ही श्योर नहीं हो भैया इस वक्त।
अरे ओ चंदू, बंदी बहुत कमाल की है, बहुत खूबसूरत है, लड़ने में बहुत मजा आया। इसका वीडियो बनाते हैं।
इसकी ताकत और हिम्मत देख के तो मेरे दिल में गुदगुदी होने लगी।
मुझसे तो अब रहा भी नहीं जा रहा है।
अरे लड़ते हुए तो बहुत मजा आ रहा था, आप इतना घबरा क्यों रही है?
ए, कुछ सुना तूने?
कौन है?
ये को, ये कौन है?
ईशा?
उसने इतनी जोर से मेरे सर पे मारा, उसके बाद कुछ याद ही नहीं है, कुछ होश नहीं है। लेकिन घर, मैं मैं घर कैसे पहुंची?
जल्दी से बग्गी के ड्राइवर को फाउंटेन के पास भेजो। युविका मैम को मेंशन लेकर जाना है, उनकी हालत बहुत खराब है। मैम आप ठीक है मैम?
मैं मैं यहाँ घर कैसे पहुंची?
मैम कोई छोड़कर गया था आपको, मैं तो था नहीं, पर मैम आपको देखकर ऐसा लग रहा है जैसे आपका एक्सीडेंट हुआ है।
किसने छोड़ा? कौन कौन छोड़ कर गया? आपने या किसी ने देखा?
नहीं मैम, मैंने तो नहीं देखा, मैं तो इस तरफ राउंड पे आया तो आप सामने दिखी मुझे। पर हाँ मैम, कोई था जो गेट से बाहर जा रहा था, मैंने उसे आवाज़ दी पर वो रुका नहीं, चला गया। Don't worry ma'am, मैंने बग्गी के ड्राइवर को बुलाया है, आपको मेंशन लेके जाएंगे।
कि, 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 कितनी देर हुई है?
बस अभी एक दो मिनट मैम।
कौन हो सकता है और क्यों?
पता नहीं मुझे ऐसे क्यों लगा जैसे नील था।
माँ सोए क्यों नहीं? अब मैं बच्चा नहीं रहा हूं माँ।
मेरे लिए तो बच्चा ही रहेगा ना, और तुझे तो पता है तेरे बगैर खाना नहीं खाती मैं, तो आज कैसे सो जाती। सब ठीक था? How was your journey?
Journey
चलिए।
थक गया हूं मैं, टू बी ऑनेस्ट, एग्जॉस्टेड। ऐसा लगा जैसे रास्ता भटक गया हूँ। वापस तो आ गया लेकिन याद नहीं कौन सा रास्ता लिया। I think क्योंकि थकान है कुछ, I don't know.
वो था कौन? हुआ क्या मेरे साथ? वो थे कौन? लेकिन करना क्या चाहते थे मुझे बेहोश करके? और फिर वो
आदमी जो मुझे यहाँ छोड़कर गया।
रास्ता खो गया मतलब? यश, कहीं हमारे दुश्मन ने तुम्हें गुमराह करने की कोशिश तो नहीं करी?
नहीं माँ, जस्ट जैसे मैंने कहा थकान है शायद इस वजह से, और कुछ नहीं।
बेटा मुझे बहुत चिंता हो रही है।
जीत भैया बता रहे थे कि जब तक युविका को कैब नहीं मिल गई तुम वहीं इंतजार कर रहे थे।
ठीक है तुमने सही किया, बट प्लीज कभी एक पल के लिए भी मत भूलना कि वो हमारे सबसे बड़े दुश्मन हैं।
मैं जानता हूँ माँ, वो दुश्मन है हमारी।
कभी कभी ना दिल और दिमाग दोनों अलग अलग रास्तों पर चलने लगते हैं, बट एक बात याद रखना, कभी चुनना पड़े तो हमेशा दिमाग की सुनना, क्योंकि दिल हमें बहुत आसानी से भटका देता है। हुँ? तू फ्रेश हो जा, मैं खाना लगाती हूँ।
ओके।
याद है जब युविका की सगाई पर गुरुजी पधारे थे?
क्या कहा था उन्होंने?
बेटे, उन्होंने कहा था कि युविका के भविष्य में फिलहाल कठिनाइयां हैं, निजी बवंडर से गुजरेगी और रुकावटें उसके रास्ते में प्रवेश कर चुकी हैं।
युविका, तुम ठीक हो? मिस्टर शिनॉय के साथ तुम्हारी मीटिंग कैसी रही?
आ, हाँ मम्मी, सब सब ठीक है। मिस्टर शनॉय ने वर्बल अप्रूवल दे दिया है, बस uh, कुछ फॉर्मेलिटीज हैं जो पूरी करनी है। बस uh, वो इतना ट्रैवल हो गया ना, आना जाना, तो थक गई हूँ बस।
चल ठीक है, तेरी मीटिंग तो अच्छी रही ना? तू खाना खा ले और सो जा। हम्म?
पूरा एपिसोड देखने के लिए सोनी लिव ऐप डाउनलोड करें।